नमस्कार दोस्तों मैं प्रशान्त आप सबका वन इडिया हिंदी में स्वागत करता हूँ जब लग रहा था कि दोनों टीम को संभाल रहे हैं और धीरे धीरे ही सही टीम को इंदिया के दिये लक्ष की ओर ले जा रहे हैं उसी दोरान हार्दिक पांडिया ने टीम इंडिया को तीसरी सफलता दिलाने का काम किया जी हां पारी का अठारवां ओबर लेकर आए हार्दिक पांडिया ने अपनी आखरी गेंद पर सुनिल एम्बरिस को LBW आउट कर पेविलियन भेजने का काम किया आपको ता दें पांचवी गेंद पर सुनिल एम्बरिस ने हार्दिक पांडिया को मिडविकेट की उपर एक जोरदार चौका जड़ दिया था इसके बाद हार्दिक पांडिया ने छटी गेंद एक ओफ कटर डाल दी सुनिल एम्बरिस इस गेंद को खेलने में पूरी तरह से चूक गए और गेंद सीधे जाकर उनके फ्रंट पैट्स पर लगी हर्दिक पांडिया ने जोरदार अपील की और अम्पायर ने भी उंगली खड़ी कर दी सुनिल एम्बरिस को भी ये काफी प्लंब लगा था इसलिए उन्हें ने रिव्यू भी नहीं लिया और वापस पे वेलियन लौट कै सुनिल एम्बरिस ने 40 गेंदे खे ली और 31 रण बना कर वापस पे वेलियन लौट गया इस दुरान उन्हें ने दो चौके लगाए आपको उता दें हर्दिक पांडिया पारी के अठारेवे और में खास से महंगे साबित हो रहे थे इस ओबर में तो चौके समेथ 11 रन आ चुके थे लेकिन आखरी गेंद पर हर्दिक पांडिया ने कमाल की वापसी की और सुनिल एम्बरिस को चलता कर दिया हर्दिक पांडिया ने सुनिल अम्ब्रिस को आउट करने के बाद जिस तरह का रियाक्शन दिया वो भी देखने लायक था हर्दिक पांडिया अपील करते हुए बैठ गर थे और बैठे बैठे ही उन्होंने एक जोरदार अपील की थी अम्पायर के आउट दिये जने के बाद उन्होंने तालिया बजाते हुए अम्ब्रिस को वाफस पेविलियन का रास्ता दिखाया ये काफी हास्यास्पत लग रहा था लेकिन हर्दिक पांडिया ने कमाल की गेंद पर अम्ब्रिस को चलता कर दिया था खलाल के इस वीडियो में तहीं क्रिकेट से जुड़ी लाइब अब्रेट के जुड़े रहें वर इंडिया हिंदी के साथ